हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग क्लास एट की इंग्लिश की बुक से चैप्टर नंबर फोर को पढ़ेंगे, ठीक है। ये इंग्लिश की book class eight Bihar board की है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर फोर में एक पोयम है, ठीक है। <clears throat> और इस वीडियो से पहले मैंने इस बुक के फर्स्ट चैप्टर से लेकर थर्ड चैप्टर तक के जो भी इसमें दिए हुए हैं पोएम्स हो या फिर स्टोरीज़ हो, उनको मैंने पढ़ के एक्सप्लेन करके और उसके साथ साथ उसका question answer और एक्सरसाइज जो भी है मैंने अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है उन तीन वीडियोस को तो आप अभी playlist में जाकर उस वीडियो को देख लेंगे इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। तो आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है हमारा चैप्टर ice cream man, ठीक है। ये poem है जिसके राइटर हैं रेचल फील्ड, ठीक है। आप इसको रेचल फील्ड भी बोल सकते हैं, रेचल फील्ड, ठीक है। तो चैप्टर में जो सबसे पहली चीज़ है वो दी हुई है वार्मर के अंदर कि list the occasions when you eat ice cream, यानी कि आप उन सभी ओकेजन्स का, उन सभी उत्सव का, उन सभी मौक़ों का आप वर्णन कीजिए, लिस्ट बनाइए जहां आप आइसक्रीम, जब आप आइसक्रीम खाते हो, ठीक है। तो आप कौन-कौन से मौके पर, कौन-कौन से ओकेजन्स पर आप आइसक्रीम खाते हैं, आप उनकी एक लिस्ट बनाइएगा, ठीक है। Which ice cream do you like most, name some of the flavours that you have tasted, ठीक है। आपको क्या करना है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि which ice cream do you like most, आप सबसे ज़्यादा कौन से आइसक्रीम को पसंद करते हैं, कुछ फ्लेवर जो ने, जो जिसका मज़ा आप ले चुके हैं उनका नाम लिखना है आपको, ठीक है। Where do you buy ice cream, और आप आइसक्रीम खरीदने कहाँ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो चैप्टर का जो poem है उसमें फर्स्ट स्टेंजा क्या है, देखिए ये क्या है, एक स्टेंजा है, ये सेकेंड स्टेंजा है, ये थर्ड है और ये फोर्थ स्टेंजा है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेंजा में क्या कह रहा है कि when summers in the city and brisk blaze of heat, the ice cream man with his little cart goes trundling down, trundling down the street, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, देखिए जहाँ पे कॉमा होता है ना वहाँ पे थोड़ा सा रुकना होता है, और जहाँ फुल स्टॉप होता है वहाँ पे पूरी तरीके से रुकना पड़ता है, ठीक है। When summers, यहाँ पे ये जो दिया हुआ है ना समर के बाद ये दिया हुआ है जो साइन, इसको कहते हैं एपोस्ट्रोफी एस, ठीक है। ये कब लगाते हैं, जब का, यानी कि जैसे कोई किसी के बारे में बात करते हैं तो हम लोग ऑफ लगाते हैं उसका, है ना, जैसे राम का तो ऑफ राम, तो यहाँ पे हम लोग एपोस्ट्रोफी एस का यूज़ करते हैं, मतलब गर्मी का। तो यहाँ पे जो poem में, जो फर्स्ट स्टेंजा में पोएट कह रहे हैं कि when summers in the city and brisk blaze of heat, यानी कि जब शहर में गर्मी के दिन थे, है ना, when summers in the city and brisk blaze of heat, ठीक है, जब गर्मी के दिन होते हैं, गर्मी के दिन शहरों के अंदर होते हैं तो क्या होता है, एंड और क्या होता है, ब्रिक्स ब्लेज ऑफ हीट, यानी कि जो ईंट होती है, ईंट कौन सी ईंट, जिससे घर बनते हैं, बिल्डिंग्स बनती हैं, है ना, ब्लेज ऑफ हीट, तो वो जो गर्मी की वजह से जो दीवारें होती हैं, ईंटों की दीवारें, वो क्या होती हैं, दहक रही होती हैं, चमक रही होती है, एकदम बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाती हैं, मतलब इतनी ज़्यादा गर्मी होती है, स्कॉर्चिंग हीट जिसको हम लोग बोलते हैं, इतनी ज़्यादा गर्मी हो जाती है कि दीवारें जो हैं वो तप रही होती हैं गर्मी से, ठीक है। वहाँ पे यहाँ पे वर्ड क्या यूज़ हुआ है, ब्रिक्स ब्लेज ऑफ हीट। उसके बाद है the ice cream man with his little cart goes trundling down the street. जो ice cream man है, जो आइसक्रीम वाला है, है ना, विथ his little cart, अपने छोटे से ठेले से, लकड़ी का जो उसकी जो गाड़ी होती है लकड़ी की, उसको यहाँ पे लिखा गया है लिटिल कार्ट, ठीक है, जिसको वो लोग ठेलते हैं ना, ठेल के या फिर उसमें साइकिल वो लगा रहता है उसमें, ठीक है, तो उससे वो चलाते हैं। तो जिस पर वो आइसक्रीम लेके घूमता है गलियों में, goes trundling down the street, है ना, ट्रंडलिंग डाउन का मतलब ये होगा ट्रंडलिंग डाउन द स्ट्रीट, यानी कि गलियों में थोड़ी थोड़ी आवाज़ करता हुआ धीरे धीरे गुजरता है, है ना, कहाँ पे, गलियों में। कौन, ice cream man, किसके साथ, अपनी छोटी सी गाड़ी के साथ, ठीक है। यहाँ पर कार्ट का मतलब क्या हो जाएगा, ठेला गाड़ी जो उसकी होती है जिसके ऊपर वो आइसक्रीम लेकर बेचता है। Beneath his round umbrella, oh what a joyful sight to see him fill the cones with mounds of cooling browns, brown and white, ठीक है। अब इस स्टेंजा में क्या है, देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि बीनीथ हिज राउंड अम्ब्रेला, यानी कितना अच्छा, और ओह white what a joyful sight, यानी कि कितना अच्छा ये मनोरम दृश्य होता है, कितना अच्छा नज़ारा होता है, कितना खुशी देने वाला आनंददायक नज़ारा होता है। क्या नज़ारा होता है जी, बीनीथ हिज राउंड अम्ब्रेला, अपने अम्ब्रेला के नीचे, ठीक है, to see him fill he fill the cones with mounds, यानी कि ये बहुत ही मनोरम दृश्य होता है कि वो जो है अपने अम्ब्रेला के नीचे क्या करता है, कोन्स, कोन्स का मतलब क्या हो गया, जिसमें हम लोग आइसक्रीम खाते हैं, है ना, जिसमें हम लोग आइसक्रीम खाते हैं उस, उसको हम लोग कोन बोलते हैं, यानी कि शंकु, जो कोन के शेप का होता है इसलिए उसको हम लोग कोन्स बोलते हैं, ठीक है। तो कह रहा है beneath his round umbrella, oh what a joyful sight to see him fill the cones with mounds, कितना अच्छा नज़ारा होता है ये उसको देखना, ठीक है, किसको, ice cream man को, क्या करते हुए, तो फिल द कोन्स, जो कोन्स है उसको भर, भरते हुए, ठीक है, fill the cones with mounds of cooling brown, brown and white, है ना, किससे भरते हुए, तो ठंडे ठंडे भूरे और सफ़ेद। अब क्या भरता है भूरा सफ़ेद, ठीक है, तो वो अगले स्टेंजा में बताया गया है। यानी कि बहुत अच्छा दृश्य होता है कि जब आइसक्रीम वाला अपने अम्ब्रेला के नीचे क्या करता है, कोन्स को भरता है, वो भी माउंड। माउंड का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर, उभरा हुआ, यानी कि थोड़ा सा ज़्यादा, है ना, मिकदार में, क्वांटिटी में ज़्यादा, उसको हम लोग कहते हैं माउंड, ठीक है।
तो वो क्या करता है, कोन को जब वो आइसक्रीम वाला जब कोन्स में आइसक्रीम डालता है तो क्या करता है, उसके ऊपर थोड़ा सा, जैसे ये आइसक्रीम है, है ना, ये आइसक्रीम हो गया, ये जैसे कोन हो गया ये, तो इसके ऊपर क्या करता है वो इस तरीके से थोड़ा सा डाल देता है ज़्यादा, ठीक है। तो ये कह रहा है कितना मनोरम दृश्य है कि जब वो ये चीज़ करता है, यानी कि कोन्स में आइसक्रीम डालता है। कैसा, brown and white of cooling brown and white, यानी कि भूरा और ब्राउन मतलब भूरा कलर का और वाइट मतलब सफ़ेद, ठीक है। अब अगला कह रहा है वैनिला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी और चिली थिंग्स टू ड्रिंक। अब क्या क्या डालता है उसमें, देखिए वैनिला, चॉकलेट्स, स्ट्रॉबेरी, है ना, ये सब क्या है, फ्लेवर्स के नाम है, ठीक है। और चिली थिंग्स टू ड्रिंक, ठीक है, चिली थिंग्स मतलब बहुत ही ठंडी ठंडी चीज़ें जो पीने के लिए होती हैं, होता है जिसमें वो आइसक्रीम रखता है, ठीक है। From bottles full of frosty fizz, green, orange, white और पिंक। कहाँ से डालता है वो चीज़, ये जो हमने देखा यहाँ पर कि वो डालता है कोन के अंदर, क्या क्या डालता है, तो ब्राउन और वाइट क्या होता है, वनीला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी और चिली थिंग्स टू ड्रिंक, और ठंडी ठंडी चीज़ें जो पीने के लिए होती हैं। From bottles full of frosty fizz, किससे डालता है, तो बॉटल से। कौन सी बॉटल होती है जिसमें बहुत ही ज़्यादा फ्रॉस्टी फिज, फ्रॉस्टी फिज का मतलब क्या होता है कि जो लिक्विड टाइप का होता है ना, बहुत ही शीतल, बहुत ही ठंडा होता है, उसको हम लोग कहते हैं frosty fizz. Green, orange, white और पिंक, है ना। उसके बाद क्या करता है वो, ग्रीन, ऑरेंज, वाइट और पिंक जो पीने वाली चीज़ होती है, शीतल पेय पदार्थ जो होता है, उसको वो डालता है, ठीक है। His cart might be a flower bed of roses and sweet peas. उसके जो ठेले होते हैं, उसका जो कार्ट होता है वो किस तरह का लगता है, उसका लगता है कि ये एक फ्लावर बेड है, यानी कि फूलों का एक बेड है, बिस्तर है, है ना। ऑफ रोजेज, किसका, गुलाब का, और स्वीट पीस यानी कि मीठे मीठे मटर के छिमी जो होती है, मटर की फली जो होती है उसका। The way the children cluster round as thick as honey bees, कह रहा है कि जो तरीके से, जिस तरीके से बच्चे उसके चारों ओर क्लस्टर, क्लस्टर का मतलब क्या हो जाता है, एक घेरा बना लेना। जब आइसक्रीम वाला आता है तो क्या होता है, सारे बच्चे उसके चारों तरफ घेर लेते हैं उसको, है ना, आइसक्रीम लेने के लिए। तो वही कह रहा है the way the children cluster round, जिस तरीके से बच्चे क्लस्टर उसके तरफ चारों तरफ ठेले के उसके काट के काट के चारों तरफ घेरा बना देते हैं, as thick as honey bee. कैसा लगता है वो, ऐसा लगता है जैसे हनी जो है, शहद की जो मधुमक्खियाँ होती हैं, हनी बीज, वो अपने छत्ते के चारों तरफ घेरा लगा लेती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर कुछ वर्ड मीनिंग है, इसको आप याद कर लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने वैसे चैप्टर में समझा दिया आपको, फिर भी यहाँ पर दिया हुआ है। जैसे ब्लेज का मतलब baked clay used for building houses, buildings ETC, यानी कि ईंट। ब्लेज का मतलब क्या यहाँ पे है, ये जो ब्लेज है ना, ब्लेज, ये ब्लेज नहीं होगा, यहाँ पे ब्रिक होगा, ठीक है। इसको आप कट करके ब्रिक लिख लीजिएगा, ठीक है, B R I C K, brick का मतलब होता है ईंट, है ना। यहाँ पे कह रहा है बेक, बेक मतलब होता है पका हुआ, क्ले मतलब मिट्टी, पकी हुई मिट्टी जिसका इस्तेमाल हम लोग घर बनाने के लिए या मकान बनाने के लिए, बिल्डिंग्स बनाने के लिए करते हैं।
ब्लेज का मतलब अब यहाँ पे क्या है, ब्राइट फ्लेम। देखिए यहाँ पर एन का मतलब क्या होता है, ये नाउन है ये, ठीक है। ब्रिक का मतलब ये एक नाउन है, संज्ञा है, ठीक है। उसके बाद है ब्लेज। ब्लेज में क्या है यहाँ पर, ब्राइट फ्लेम, यानी कि जो लौ है वो बहुत ज़्यादा चमकती हुई है ना। तो अब यहाँ पर इसका हिंदी में मीनिंग दिया हुआ है परती, प्रदीप्त, प्रदीप्ति। प्रदीप्ति का मतलब क्या हो गया यहाँ पर, लौ की तरह चमकता हुआ, ठीक है। ट्रंडलिंग, ये भी क्या है, एक नाउन है। ब्लेज भी एक नाउन है और ट्रंडलिंग भी क्या है, एक नाउन है। मूविंग स्लोली एंड नॉइजली, यानी कि धीरे धीरे और आवाज़ करते हुए मूव करना, ठीक है। जब आइसक्रीम वाला निकलता है तो ट्रंडलिंग डाउन, यानी कि ट्रंडलिंग डाउन द स्ट्रीट का मतलब क्या बताया था कि धीरे धीरे वो गलियों में आवाज़ लगाते हुए निकलता है, आवाज़ के साथ धीरे धीरे लुढ़कते हुए, है ना। ट्रंडलिंग डाउन का मतलब यहाँ पे क्या आ गया, लुढ़कते हुए, ठीक है, धीरे धीरे। साइट, साइट मतलब सीन, यानी कि दृश्य, नज़ारा, ये क्या है, ये भी नाउन है। उसके बाद क्या है यहाँ पर, कोन्स। अब कोन क्या हो गया ये, देखिए कोन्स यहाँ पर क्या आ जाता है, कोन का मतलब होता है a solid circular figure tapering to a point, शंकु, ठीक है। ये कोन जो है हमारा क्या है, एक शंकु, जो मैंने आपको बना के दिखाया अभी, कैसा होता है, ऐसा, इस तरीके से, ठीक है। टेम्परिंग टू ए पॉइंट, जो कि एक पॉइंट पर जाके मिलता है, ठीक है, इस तरह का, तो इसको हम लोग शंकु कहते हैं। माउंट्स का मतलब हीप, मतलब टीले। उसके बाद है फ्रोस्टी फिज, यह है compound noun, chilling drink having many bubbles of gases, है ना, बहुत ही ज़्यादा ठंडा पानी पीने वाला, चिली ड्रिंक्स, ड्रिंक्स मतलब होता है पीने वाला जो होता है, chilling drinks having many bubbles of gases, शीतल पेय यानी कि तरल, ठीक है। क्लस्टर अराउंड का मतलब ये वर्ब फेज है, ये क्या है, form a group together around, घेरा बनाना, ठीक है। उसके बाद है क्लस्टर अराउंड हो गया। थिक, ये क्या है, एडजेक्टिव है। डेंस मतलब घना गाढ़ा, ठीक है। उसका बाद हनी बी कंपाउंड नाउन है, a bee that gathers honey, एक मक्खी जो क्या करती है, a bee that gather honey, मधुमक्खी, है ना। जो हनी बी का मतलब क्या होता है, एक ऐसी मधुमक्खी जो गैदर करती है किसको, हनी को, हनी जमा करती है, ठीक है। अब इसके जो question answer हैं उसको आप लोग देखिए।
पहला क्वेश्चन है who sells ice cream, ice cream कौन बेचता है? द, इसका आंसर हो जाएगा द ice cream man, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है, where does the ice cream man go, ice cream man कहाँ जाता है? तो आंसर हो जाएगा street to street and near schools, गलियों में और स्कूल के नज़दीक। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन थ्री है, what does the ice cream man have over his head? Ice cream man के सर पर क्या था? अम्ब्रेला। ठीक है, क्वेश्चन फोर क्या है, who feels joy to see the ice cream man? किसे खुशी होती थी ice cream man को देखकर? इसका आंसर हो जाएगा चिल्ड्रेन, मतलब बच्चों को खुशी होती थी। अगला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है। देखिए ये है अब question first, what are the buyers of ice cream compare to in the poem, what does the comparison suggest? Buyers जो हैं आइसक्रीम के, उनको किससे कंपेयर किया गया है और वो कंपैरिजन क्या सजेस्ट करता है? इसका आंसर हो जाएगा the buyers are compare to honey bees, यानी कि बायर्स को हनी बीज से कंपेयर किया गया है। The comparison suggest that they make crowd him, ये कंपैरिजन ये दर्शाता है कि वो उसी तरीके से उसके ice cream man के चारों तरफ भीड़ लगा देते थे, क्राउड बना लेते थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है। इसका जो क्वेश्चन नंबर टू है वो क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर टू है beneath his round umbrella, oh what a joyful sight, who says this word? ये किसने कहा? Which expression suggest the attitude of the speaker, और कौन सा एक्सप्रेशन सजेस्ट करता है स्पीकर के स्वभाव को? अ चाइल्ड, मतलब किसने कहा है? A child, the speaker of this poem, जो स्पीकर है पोएम का, से दिस वर्ड, इस वर्ड को कहा है। द फॉलोइंग एक्सप्रेशन सजेस्ट, कौन सा एक्सप्रेशन है? To see him fill the cones with mound of cooling brown and white. ये जो पोएम में ये एक्सप्रेस लाइन है यही उसके एक्सप्रेशन को बताता है, यानी कि यही एक्सप्रेशन है जो उसके स्वभाव को बताता है। ठीक है, तो चलिए इसका भी आंसर कंप्लीट हो गया। अब आते हैं question number number one, why do you feel joy to see joyful to see the ice cream man in summer, give reason. Ice cream man को देख के आप खुशी क्यों महसूस करते हैं गर्मियों में, कारण बताइए। इसका आंसर होगा we feel very hot in summer, हम लोग को बहुत गर्मी महसूस होती है गर्मी में। Ice cream eating makes us cool for some time, कुछ देर के लिए आइसक्रीम खाने से हम ठंडा महसूस करते हैं। So we feel joyful to see the ice cream man in summer. ठीक है, चलिए उसके बाद इसका जो अगला पार्ट है वो है question number two, list different flavours of ice cream mention in the poem that the ice cream man sells and some more to the list, add some more to the list. यानी कि कुछ जो फ्लेवर uh, का नाम आया है पोएम के अंदर उसको बताइए और कुछ आप भी लिस्ट में uh, अपने ऐड कीजिए। तो कौन कौन से फ्लेवर्स का नाम आया है, जैसे vanilla, chocolate, strawberry and some more flavours कौन कौन से हो जाएंगे, butterscotch, ice cream, mango, लीची, पाइनएप्पल फ्लेवर्ड आइसक्रीम, ये सब। ठीक है, तो इसमें मैंने दोनों के आंसर्स को लिख दिया है। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है।
यहाँ पर क्या है अगला, सी वर्ड स्टडी। अब इसमें क्या है देखिए, Pick out the words expressions that convey the idea of intensity of heat in summer, ठीक है, यानी कि आपको वो वर्ड्स या फिर एक्सप्रेशन को चूज करना है, पिक करना है जो किसके आइडिया को, जो आइडिया ऑफ इंटेंसिटी है हीट इन समर, यानी कि हीट की जो इंटेंसिटी है, है ना, इंटेंसिटी ऑफ हीट, गर्मी में जो गर्मी की, गर्मी के मौसम में जो हीट की इंटेंसिटी होती है उसके आइडिया को कन्वे कर रहा है, बता रहा है, ठीक है। Pick out the word that means a huge amount. अब यहाँ पर आपको क्या करना है, पिक करना है वो वर्ड जो ए ह्यूज अमाउंट को दर्शाता है। तो इसमें तो आप यहाँ पर ये चीज़ लिख लीजिएगा, कौन सा है ये, माउंट्स। माउंट क्या कर रहा है यहाँ पर, बता रहा है कि बहुत ज़्यादा मात्रा में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है आपका ये चीज़ है, देखिए, when you hear the words winter and summer what are the things that come to your mind, write them do, write them down in the circles, है ना। जब आप विंटर यानी कि गर्मी, सॉरी ठंडा, और समर मतलब गर्मी, जब आप विंटर और समर का नाम सुनते हैं, इस विंटर वर्ड और समर वर्ड सुनते हैं तो आपके दिमाग में कौन सी बातें आती हैं, है ना, उनको आपको सर्कल में लिखना है। जैसे समर का नाम अगर लिया, समर वर्ड का यूज़ किया हमने, समर वर्ड सुनने में आया तो क्या आता है, लस्सी, है ना, और फैन मतलब एसी, फैन या फिर एसी हो गया, कूलर, है ना, गोल्ड, कोल्ड ड्रिंक्स, उसके बाद है आइसक्रीम्स, है ना, इन सब बातों का हमें ध्यान आ जाता है, इन सब चीज़ों का ध्यान आ जाता है, ठीक है। उसके बाद है अगर विंटर वर्ड का यूज़ किया तो hot tea, sweater, coat, coffee, room heater, इन सब चीज़ों का ध्यान आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर है look at the following pairs of word, heat street, sight white, यानी कि हीट स्ट्रीट और साइट वाइट, ठीक है। तो कह रहा है you have already been told that the pairs of word that end with in with a similar sound are called rhyming word pairs और वर्ड्स। तुम्हें बताया जा चुका है कि वह वर्ड्स के जोड़े या पेयर जो ख़त्म होते हैं एक सिमिलर साउंड में, यानी कि एक तरह की आवाज़ में, तो उन्हें हम लोग राइमिंग पेयर्स या फिर वर्ड्स कहते हैं। राइमिंग वर्ड्स बोलेंगे या राइमिंग पेयर्स बोलेंगे। अब यहाँ पे कह रहा है circle words that rhyme with the words given in bold in each box one has been done for you. कुछ आपको यहाँ पर दिया गया है, आपको क्या करना, सर्कल करना है, ठीक है, राइमिंग वर्ड को। जैसे राइज, तो यहाँ पर क्या है, प्राइज और क्राइज, इन दोनों को क्या किया इसने, सर्कल कर दिया, ठीक है, क्योंकि ये राइज के आवाज़ का निकल रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या है, जो स्काई, तो यहाँ पर मैंने कर दिया फ्राई ड्राई, ठीक है, इसमें आप लोग भी सर्कल कर लीजिएगा, टाइट नाइट राइट, ठीक है। उसके बाद है लेट, रेट और फेट, ठीक है। उसके बाद अगला क्या है इसमें, अगला है fun run sun, thumb dump plum, ठीक है। उसके बाद है चेंज रेंज स्ट्रेंज, रेंज और स्ट्रेंज, ठीक है। Flash crash clash, clash, compose suppose oppose, tout cout bout, ठीक है।
अब उसके बाद आपका यहाँ पर इस पेज में आगे क्या है कि आपको यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या है कि देखिए जैसे एज वाइट एज स्नो है ना, the colour of snow is compare to white, है ना। यहाँ पर क्या किया गया कि जो कलर है स्नो का वो वाइट से कंपेयर किया गया है। एज रेड एज ब्लड, मतलब जो कलर है ब्लड का वो रेड से कंपेयर किया गया है। Hot as fire, as hot as fire, यानी कि जो आग है, आग की जो गर्मी है उसको कंपेयर किया गया हॉट से। अब आपको यहाँ पर वर्ड्स दिए गए हैं ग्रीन बॉक्स में, आपको यहाँ पर फिलअप करना है। जैसे as blue as sky, as tall as giraffe, as green as grass, as black as coal, as fat as pig, ठीक है, as hard as diamond, as huge as elephant, as sweet as honey, as cool as ice, as dumb as statue, as old as banyan, as soft as soft as cotton, ठीक है। तो ये वो चीज़ आपका हो गया है। अब इसमें जो भी चीज़ें आपकी बची हैं वो आपका जो कंपोजिशन पार्ट है और कुछ आपको ग्रुप्स में करना है, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है क्योंकि एग्जाम में ये सब चीज़ें नहीं आएंगी, ठीक है। हाँ, आपको ये चीज़ कर लेना ज़रूरी है अपनी इंग्लिश को अच्छी करने के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, कंपोजिशन है जहाँ पे आपको लेटर लिखना है, ठीक है। उसका ये ट्रांसलेशन है, तो मैंने ट्रांसलेशन कर दिया है आपका पोएम का हिंदी में, ठीक है, या फिर जो भी आप बोलते हैं, जो भी मदर टंग है आपकी उसमें, ठीक है। उसके बाद जो है आपका अगला चैप्टर है फिफ्थ, इसको हम लोग अगली वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। आप प्लीज़ इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ अभी के अभी लिंक को शेयर कर दीजिए, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक तो आपने कर ही दिया होगा, ठीक है। मिलता हूँ फिर आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।